Hello friends, welcome to Study Capsule. अगर आप कोई भी competitive exam की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। सब्सक्राइब करने से आप हमारे लेटेस्ट वीडियोज़ के नोटिफिकेशन पा सकेंगे। ठीक है दोस्तों, तो आज हम हमारे शो में बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक देखने वाले हैं RBI Rates के बारे में, जिसमें हम REPO RATE, CRR, MSF, bank rate, इसके बारे में हम आज जानकारी लेंगे। तो ये एग्जैक्टली है क्या, तो हम नेक्स्ट स्लाइड में हम देखेंगे। अ, पहले मैं एक बात बताना चाहता हूँ कि इस इंफॉर्मेशन के बारे में मैंने एक ही रेफरेंस लिया है जो कि RBI की ऑथराइज वेबसाइट www.rbi.org.in। ठीक है दोस्तों, तो ओवरऑल व्यू देखेंगे पहले कि इसमें पॉलिसी रेट्स क्या है, रिजर्व रेशोज क्या है, एक्सचेंज रेट्स और लेंडिंग रेट्स क्या है। पॉलिसी रेट्स में REPO RATE आते हैं, REVERSE REPO RATE आते हैं, MSF और बैंक रेट आता है। रिजर्व रेशोज में CRR और SLR आते हैं। तो इम्पोर्टेंट टॉपिक अभी तक एग्जाम में पूछे हैं कि REPO RATE कौन क्या है, REVERSE REPO RATE क्या है। तो इसके लिए हम छोटी सी ट्रिक भी यूज़ कर सकते हैं कि पहले REVERSE REPO RATE ध्यान में रखिए जो है 5.75%, ठीक है। तो इससे 50 बीपीएस पॉइंट ज़्यादा है REPO RATE और इससे 50 बीपीएस पॉइंट ज़्यादा है 6.75% जो है MSF, ठीक है। और बैंक रेट MSF के बराबर है। और CRR है अनचेंज है, काफ़ी समय से अनचेंज है, जो कि 4% है, ध्यान में रखिएगा CRR 4%। SLR जो है जो कम हो गया है, अब इसकी वैल्यू है 20.75%। एक्सचेंज रेट के बारे में आपको तो पता है कि एक डॉलर की वैल्यू कितने रुपए के बराबर है। अभी का रेट चल रहा है, अभी ये डॉलर की वैल्यू है 66.89%। मान लो कि अगर किसी ने एक डॉलर दिया तो उसको हमें 66.89 रुपए देने पड़ेंगे, ठीक है। अब रिसेंटली RBI ने एमसीएलआर कंसेप्ट लॉन्च की है, ठीक है। तो इसके बारे में ऑब्वियसली क्वेश्चन पूछ सकेंगे और हम आगे के सेशन में, आगे के स्लाइड में इसके बारे में जानकारी लेंगे, ठीक है दोस्तों। तो सबसे पहले देखेंगे REPO RATE क्या है। तो REPO RATE is the rate at which central bank of country, मतलब reserve bank of India, lends money to commercial banks in the event of any shortfall of fund. इसका मतलब क्या है कि जब कोई भी बैंक्स के पास किसी फंड की कमी है तो वो RBI से फंड्स, मनी, फंड्स या फिर मनी उधार लेते हैं। तो अब देखिए RBI, ये डायग्राम में देखा दिखा रहा हूँ मैं, RBI जिस रेट पे बैंक को पैसे उधार देती है उसको कहते हैं REPO RATE. जैसे पहले स्लाइड में हमने देखा REPO RATE क्या है, 6.25%। तो मतलब RBI 6.25% से कोई भी बैंक को पैसे उधार देती है उस रेट को कहते हैं REPO RATE. ओके दोस्तों, तो अब देखेंगे reverse repo rate. Reverse repo rate बिल्कुल अपोजिट कंसेप्ट है REPO RATE से। तो REVERSE REPO RATE में आप डायग्राम में देख रहे हैं कि एग्जैक्टली क्या होता है कि RBI कोई भी बैंक से पैसे उधार लेती है तो वो जो रेट से पैसे उधार लेती है उस रेट को कहते हैं REVERSE REPO RATE. अब देखिए REVERSE REPO RATE क्या है, 5.75%। मतलब क्या कि RBI 5.75% से बैंक से पैसे उधार लेती है, उस रेट को कहते हैं REVERSE REPO RATE. ये टूल रिजर्व बैंक कब यूज़ करती है? जब रिजर्व बैंक को लगता है कि Banking सिस्टम में एक्सेसिव मनी फ्लोट हो रहा है, तब वो एक्सेसिव मनी को कंट्रोल करने के लिए कंट्रोल करने के लिए RBI ये टूल यूज़ करती है ताकि इकोनॉमी में एक्सेसिव मनी का फ्लो कम हो जाए। ठीक है, ये कंसेप्ट समझ में आई दोस्तों। तो अब देखेंगे हम MSF ये एग्जैक्टली है क्या, मतलब मार्जिनल स्टैंडिंग फैसिलिटी। तो ये कंसेप्ट भी सेम रेपो के जैसी ही है कि इसमें भी RBI कोई भी बैंक को पैसे उधार देती है तो वो जो रेट से पैसे उधार देती है उसको कहते हैं सिक्स पॉइंट, उसको कहते हैं MSF, मतलब मार्जिनल स्टैंडिंग फैसिलिटी रेट। वो रेट क्या है, 6.75%। अब ये कब यूज़ होता है, REPO RATE में भी पैसे उधार लेती है तो इसकी ज़रूरत क्या है? तो जब किसी भी बैंक के पास कोई भी दूसरा ऑप्शन नहीं होता है तो ओवरनाइट फंड्स के लिए, मतलब as a last resort, last resort, last resort ये बैंक यूज़ करती है MSF को, तब ये RBI से पैसे उधार लेती है। तो जो रेट से लेती है उसको कहते हैं MSF, मतलब मार्जिनल स्टैंडिंग फैसिलिटी। ठीक है दोस्तों, अब देखेंगे हम बैंक रेट के बारे में। तो बैंक रेट में होता क्या है कि ये RBI जिस रेट पे बैंक को पैसे उधार देती है विदाउट कीपिंग एनी कोलेटरल, उसके रेट को कहते हैं बैंक रेट। ठीक है, ये रेट जो है RBI ऑन द स्पॉट, मतलब उस टाइम पे डिसाइड करती है कि कौन से रेट पे इसको बैंक को पैसे देने हैं। तो अब आप सोच रहे होंगे कि ये तीनों रेट में लगभग इन तीनों कंसेप्ट्स में सेम सिस्टम अप्लाई हुई है, जैसे कि RBI पैसे उधार दे रही है, तो इसमें डिफरेंस क्या है? तो REPO RATE तो एक तो रीपर्चेस रेट है, मतलब इसमें बैंक RBI पैसे देती है अगेंस्ट सिक्योरिटी, मतलब कोलेटरल यूज होता है, मतलब कोई भी कोलेटरल गिरवी रख के RBI बैंक को पैसे देती है। अब ये कौन सी सिक्योरिटी हो सकती है, जैसे कि गवर्नमेंट बॉन्ड हो सकता है, ठीक है। तो MSF में क्या होता है कि विदाउट एनी सिक्योरिटी पैसा दिया जाता है। बैंक रेट एक बैंक रेट जो है वो कोई भी लोन से डील करता है, ठीक है। ये तीनों में जस्ट एक नॉर्मल डिफरेंस है दोस्तों। अब देखेंगे हम रिजर्व रेशोज के बारे में। रिजर्व रेशोज में ही इसकी, इस वर्ड में ही इसकी कंसेप्ट थोड़ी थोड़ी बहुत मीनिंग छुपी हुई है। तो CRR क्या है एग्जैक्टली? कैश रिजर्व रेशोज। तो कोई भी बैंक को उसके पास जितने भी पैसे हैं, ठीक है, जितने भी फंड अवेलेबल है उसमें से कुछ अमाउंट तक उसको रिजर्व बैंक के पास पैसे रखने पड़ते हैं। तो जिस परसेंट में रिजर्व बैंक के पास फंड रखने पड़ते हैं उसको बोलते हैं कैश रिजर्व रेशियो, ठीक है। तो इसकी वैल्यू अभी एज ऑन now ये फोर परसेंट है, ठीक है, फोर परसेंट है। तो इसके बाद में देखेंगे S L R, statutory liquidity ratio. Please keep in mind statutory liquidity liquidity ratio S L R, ठीक है। अब एज ऑन इसकी वैल्यू है ट्वेंटी पॉइंट सेवेंटी फाइव परसेंट, ठीक है। अब हम इस एक एग्जांपल कंसिडर करेंगे, इससे आपको ये पूरे दोनों भी कंसेप्ट समझ में आएंगे, ठीक है। मान लो किसी कस्टमर ने बैंक के पास हज़ार रुपये डिपॉजिट कर लिए, हज़ार रुपये डिपॉजिट कर लिए, तो ये हज़ार रुपये में से फोर परसेंट CRR के हिसाब से फोर्टी रुपीज़ और twenty point seventy five percent S L R के हिसाब से दो सौ सात रुपये, मतलब टू ज़ीरो सेवन, ठीक है। तो कुल मिला के मतलब टोटल इसकी वैल्यू हो गई टू फोर्टी सेवन, दो सौ सैंतालीस रुपये बैंक को रिजर्व बैंक के पास रखने पड़ते हैं। और बाकी बचे हुए सेवन फिफ्टी थ्री रुपीज़ मतलब सात सौ तिरपन रुपीज़ ये बैंक यूज़ कर सकती है लोन्स और एडवांसेस के लिए। अब आपको दोस्तों एक ओवरऑल व्यू, ओवरऑल कंसेप्ट समझ में आई होगी, ठीक है। तो इसके बाद में है लेंडिंग रेट्स। अब लेंडिंग रेट्स मतलब क्या है कि अ, अ, सबसे पहले मतलब अप्रैल 2016 के पहले बैंक्स यूज़ करती थी BASE RATE, ठीक है। ये ल-, ये लोन देने के लिए कंसेप्ट और टर्मिनोलॉजी यूज़ होती है, जिसमें base rate interest rate define करने के लिए यूज़ होता है। मान लो कि BASE RATE कोई भी एक्स वाई जेड बैंक का BASE RATE है नाइन पॉइंट फिफ्टी परसेंट, तो ये BASE RATE nine point fifty percent, तो ये BASE RATE के नीचे कोई भी वो bank X Y Z bank किसी भी कस्टमर को इंटरेस्ट रेट डिफाइन नहीं कर सकती, मतलब उसके नीचे इंटरेस्ट रेट नहीं अप्लाई कर सकती, ठीक है। तो आफ्टर अप्रैल 2016 RBI ने नई टर्मिनोलॉजी, अ, नई टर्मिनोलॉजी इन द फॉर्म की है, उसको बोलते हैं M C L R, marginal cost of fund based lending rates. तो इसमें एक ओवरऑल व्यू देखेंगे दोस्तों कि सपोज मान लो एक कस्टमर ने शॉर्ट टर्म के लिए लोन लिया है, एक साल के लिए लोन लिया है, एक कस्टमर ने तीन साल के लिए लोन लिया है, एक कस्टमर ने पाँच साल से ज़्यादा के लिए लोन लिया है। तो ये है शॉर्ट टर्म, ये है मीडियम टर्म, ये है लॉन्ग टर्म, ठीक है। तो ये जो M C L M C L R rate है ये इन टर्म टेनर के ऊपर डिपेंड है, मतलब ये के ऊपर डिपेंड है। तो दोस्तों M C L R concept, ये BASE RATE अब पहले से के सिस्टम से निकल जा चुकी है, अब M C L R use होती है। आज के सेशन में हम इतना ही देखेंगे। अगर दोस्तों आपको कोई भी क्वेरी हो तो आप हमें विदाउट एनी हेजिटेशन मेल कर सकते हैं। हमारा ईमेल एड्रेस है studycapsule fifteen at the rate Gmail dot com. Thank you very much.